नमस्कार दोस्तो, मेरा नाम राग्विन रहो में इटेकिस्व श्कान्त्पू से भात कर रहा हूँ तो दोस्तो आज हम जो टॉपिक को उपर वीडियो लेकर गया हैं आज हम जितने भी हमारे सारे स्टुटेंट हैं किया बहुत अच्छा अपडेट लेकिया हैं मैं आपको इसके बारे में आपको बताने वाला हूँ क्योंकि जैसे कोई नए नए चीज अपडेट आते हैं तो मैं आपडेट आपके लिए कर गयाता हूँ पहले हमारा जो वर्जन आता ता नए 10.6 आता था लेकिन अभी हमारा जो रिसेंटली 23 तारिक से जो हमारा ये आया हुआ है 24 तो लाँच हुआ है 10.7 कौन से वर्जन लाँच हुआ है 10.7 10.7 वर्जन के अंदर क्या क्या चीज़िये अपडेट सायए वो मैं वीडियो के मात्यम से मैं आपको सिखाना चाहता हूँ ताकि जो ऐसे स्ट्रेंट है जिनका 10.6 या उससे पहले का है तो आप अपडेट कर लिजिए क्योंकि इसमें ओपो को मॉबाइल फोन इसके को मॉबाइल फोन होते थे जो मॉबाइल फोन करने तो जो अन्यायल्य से का ही वे है př liability भू जो नंग्ला के तो है विखुल आसान तरीके से आप मोबाइल को लागता सकते हैं चलिए दोस्तों हम जो अपडेट आया उस अपडेट के बारे में बताते हैं और आप इसको अपडेट को कैसे करने वाले हैं सबसे फ़ेली बात इस डोंगल को चलाने के लिđ डोंगल को क्या करना पड़ेगा ? सबसे पखक 지inky में पर जा और ट्लिएघ के नियूटन करना पड़ेगा है कि बर डूंगल को सिस्टम के लगाएंगे जैसे कि बर दॉंगल को सीजिपने में लगाने के बाद सबसे पहले ग्ोगल में जा क्रेंगे तुमको लिए अम्मिटी इसके के सपूर्ट करके दानलूड क् tortilla में में लिए अब देखके यहापको using the support का यह option आता है icon आता है कि अंदरhhh जाने कि पार जो क्या हैहा या 10.7 दोस्तों जैसे तो वह सेने हमारे पार-णिया को आया हुआ है 10.7 और 10.7 जो मौर के ऍटने तारीख और अगस्त कौँ मौ थिता था पैले वाला 15 अगस्त हो आया था तो मैं यह जो update आया है मैं इस update में लेकर क्या आपको समझा रहा हूँ क्या कैसी जब डेट आए उसके बारे में अब सबसे पहली बात क्या करेंगे हम लोग 10.7 जैसे 10.7 पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद OK किया उसके बाद start किया जैसे Start के ख यहां पर हमारी क्या हो जाएगी डैन्लोडिंग क्या हो जाएगी बाल आप 10.7 जी अदम लोगोजाएगा तो आप इसे यूज करेंगे जिसे आप इसे यूज करेंगे और इसमें नई चीज आड होई है वह कैसे पता चलेगा और क्वालिकाम सीप्यू को जितने भी मुबाइल फोन आते हैं सभी मुबाइल फोन के आप यहां से अनलॉकिंग कर सकते हैं बड़ा असान तरीके से यह एंटी डोंगल एक बहतर और अच्छा डोंगल है जितने भी सारे जो नए लोग हैं जो मुबाइल फोन रिपेरिंग के अपना प्राय रखना चाहते हैं अच्छा काम करना चाहते हैं तो यह नए चीज आई यह नया फीचर आया है इसके माध्यम से मुबाइल फोन कौन कों से और अनलॉक होने वाले हैं आच्छा यह जितना भी सारा सब चीज है यह अपडेट्स लेकर कर आता रहता है कौन अप आप प्लॉडर में जाएंगे स्थिखाई दे रहाना सभी को पूरा के लिए से यह नए-पड्स फोल्डर में जाएंगे यहां पर लेकिन 10.7 है इसको अम्लोग क्या करेंगे इस ट्रक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् करो thi दैटको है कि ऐंगे Intercept यहां पर आप क्लिक करेंगे आई다가 क्लिक करेंगे लिगल इंपरमेशन है कि जो दोस्तों के पूर अच्षे पढ़ेंगे कि यहां पर आप जाएंगे कि यहां पर क्रस्षप पर यहां पर नीचे आएंगे नेचे नीचे उसके बाद आप जा करेंगे, नेक्स करेंगे, अच्छा, नेक्स करने के पाद यह आप लिखने के बाद, आप 10.7 लिखने के बाद, आप अच्छा, यह क्या कर सकता है, यह सारा चीज आप अपर सपोर्टेट फंसन, यहीं पर जब आप नीचे आएंगे, और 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 नीचे आएंगे, नीचे आएंगे, तो देखिए, एड़ेट, एड़ेट का क्योंकि OEM के मात्यम से हम लोग मॉबाइल पन में फारभी को अठाते हैं Samsung के पॉन में के लिए फीचर आया है Redmi का Redmi 10 Redmi 10 मॉबाइल पन है वो इसके अंदर एड हुआ है Redmi Note 8T Redmi Y3 यह बहुत सारे मॉडल है Samsung के अगा देखेंगे तो Samsung Z3, S21 Ultra यह बहुत सारे जो मॉडल एटेश 5G मॉबाइल पन यह सत्तर M55 यह जो बहुत सारे जो मॉडल जिसके अंदर नहीं थे वो सारे मॉडल इसके अंदर एड होगे एड का मतलब होता है एड न्यू क्या नई शीज आ एड होगी जैसे आप इसको नेस्स करेंगे नेक्स करेंगे इस्टॉल करेंगे जैसे आप इस्टॉल करेंगे तो इस्टॉलेशन चालू हो जाएगा और इस्टॉलेशन चालू होने के बाद आपका पूरा स्वक्टर आपकी स्क्रीन में स्टॉल होकर आजाएगा जैसे नया software install आजाता है तो उसमें दो मोडल हो चाहे 50 मोडल हो चाहे सो मोडल हो आप उसको हमेशा update कर लिए जी दोस्तों क्योंकि अगर आप update करके रखेंगे तो आपके पास ऐसा model आएगा तो हो सकता है software करने में आप अच्छम रहें लेकिन अगर update करके रखेंगे तो वो mobile phone आगाए तो फट से unlock हो जाएगा या mobile phone ऑट जाएगा या mobile फॉन लॉक्त तूट जाएगा और बहुत आसान तरीके से आप इससे कर सकते हैं कि जैसे हमने इसको के किया कि रिप्यर पे क्लिक किया कि इसके पाद हम लोग क्या करेंगे कुलोज करेंगे कि नैस्ट करेंगे फिनिस कि येस कि अब आपके सामने स्क्रीन आपके सामने खुल गया जाएगा कि येसे क्वालिकां को अपने अपडेट कर दिया और ऑप क्वालिकां आपने स्क्रीन में खुल कर जाएगा खुल करने के बाद आप उसे ओपन कर पाएंगे यूज कर पाएंगे कि देखें तो यहां पर आप देखेंगे तो 10.7 लिकर क्या आगया है अब यहां पर सफसे पहला उप्सन आता है यहां पर जो भी मुबाईल फोन आता है यह अगर उस मुबाईल फोन का फ्लैसिंग करना चाहते हैं बात आता है इसमें फाइल कैसे लोड आगया है तो फाइल कैसे लोड देखेंगेगाँ जैसे अगर आप यहां पर देखेंगे इस फाइल को जो अबने इमेज नाम को फोल्टर कुलेगा और यह फाइल आजाएगी इसके अंदर आपको रोजीरो और पैक्स जीरो दो फाइलों को लोड करना होता है वह पैक्स फाइली अगर चाथया जैसे दो फाइल लोड़ करेंगी इसके बाद आप डेस्ट करेंगे चाहिए सारे इनफरमेशन यापा लोड हो जाएगी अकमने बिह प्रकाट में माफ़ कर दो प्रकाट में अब वहनु करेंगा बदर चाहता है उसके बाद आप पैश जीरो को जाएंगे, डिफॉल्ट पैश जीरो आटमेटिक आजाता है, श्टार्ट हो जागे उसके बाद फ्लैसिंग में क्लिक कर देंगे, जैसे आप फ्लैसिंग में कल देंगे, तो आपका मोबाईल फोन में फोन कनेक्ट होगा, और जितना भी अगर आप मोबाइल फोन में लोग तोड़ना चाहते है तो रीडन टूल में जाएंगे जैनेरी कॉली काम एनी मॉडल रहने दीजिए रेडमी जो मोबाइल फोन के लिए कोई मॉडल लेनी ज़रुगत नहीं यहां पर जाकर गया आप फॉर्मेट एफस पे क्या करेंगे उसके बार एक जीच्वित करेंगे फोन को अलड का आले पहले से करनेट करा लेंगे आपका मॉपाइल फोन फोन मिट वर्मेट हो जाएगा यहांरे पाग कोई वीक दिपर को मॉबाइल फोन बसी आता है तो आप यहां पर यहां पर जाएंगी मोडल को सब्सक्राइब सिक्सक्राइब पूर्मिट हो जाएगा यहां से जाके फॉर्मेट कर देंगे इन्फिनिस के लावाद तुम्हारे पास मॉबाइल फॉन को आथा तो आप रियल में भी किलिक करेंगे तो रियल में पर करते ही रियल में कि जितने भी सारे मॉडल यहां पर खुल जाएगे आप उस जो भी मॉडल आते हैं उस मॉडल को यहां पर ले लेंगे मॉडल लेने के बाद फॉर्मेट एफ्ट करेंगे और आपका मॉबाइल फॉन फॉर्मिट हो जाएगा यादि ओपो की बात करते हैं तो ऑपो के अंदर बहुत सारे जो हॉट्ट मॉड्निंग मॉडल थे व बी मोबाइल फोन में से OES कॉपी करके दूसरे फोन में डालना चाहते हैं तो सिर्फ आप यहाँ पर जा करके आपको सबसे पहले बात यहाँ पर आपको जैनरिक लेना पड़ेगा जैनरिक क्वालिकाम एन्य मोडल रहने देजिए फोन कनेट कराइए रीड फरमबेर पर खिलिक करिये आप उस मोबाइल फोन को सौप्टर कॉपी करके आपके कम्प्यूटर में डख जाएगा फिर आप फ्लैसिंग में जाकर को उस फाइल को दूसरे फोन में फ्लैसिंग कर सकते हैं रीड फरमबेर को अप्सन होता है रीड पैटर्ण से आप पैटर्ण को रेट कर सकते हैं लेकिन 10.6 वर्जन से नीचे अगर आपके बार कोई भी मोडल आता उसका मोडल नहीं पता चल पाता फोन करनेट कराईए यहां पर देट इंफोर्मेशन से मोडल के इंफोर्मेशन पता चल जाए दे यहां से मुबाइल पोन के में चालेगाराईया करुए मुबाइल पह चौन को हड़ा है जी सिर्फ अप लगता है और है अगि का मोबाईल फोन में अगर अपको आठाना तो है अब एड़ी मोड में भी अपको आठा सकते हैं उसके लिए मोबाईल फोन लेगे मॉबाईल फोन को पहले MI assistance मोड में connect कराईए फोन में volume प्लस power बटन दबाएंगे इसे नीचे एस्टेन में जाकर कर आए है, मॉबाइल पून को, डाटा के भी लगाइए, यहाँ पर जाकर करगे, यहाँ पर पार जो भी, वकर पर यहाँ पर आपार बेल मी को ज़ेंगे, आप यहां से भी जा करगे, मोबाइल फोन तो एरिया जूज़ा डाटा, FRP रिशेट, हज़ी करके यहां से भी FRP को अठा सकते हैं तो यह आपके मोबाइल फोन में यहां से लॉक तोड़ने का और फ्लैसिंग करने का तरीका दिया हुआ है जैसे OPPO, Vivo, Real में जो भी मोबाइल फोन आते हैं उस मोबाइल फोन को बड़ा एजली तरीके से आप मोबाइल फोन को फॉर्मेट कर सकते हैं मोबाइल फोन में फ्लैसिंग कर सकते हैं मोबाइल फोन में MI एकाउंट को अठा सकते हैं इतने भी सारे ऐसे काम होते हैं, सारे काम इस सौफटर के मध्यम से कर सकें. अच्छा इस सौफटर के अंदर मुफ्लिक क्वालिकाम सीप्यू का मॉबाइल फोन इठीक होगा. अगर क्वालिकाम के लाब कोई दूसरा मुबाइल फोन है, तो आप इसके जो अदर वाप्धर हैं उन वाप्धच को सिलेट करें. जिसे मेडिया टेक लिए मेडिया टेक को यूज़ करें. स्थेविजर्वन के पारें, सैम्संग के लिए पारें. लेकिन अगर आपके पास कोई क्वालिक हाम CP को कोई भी मुबाइल फून आता है तो यहाँ पर जाकर कि आप मुबाइल फून में अनलॉकिंग कर सकते हैं तो दोस्तो आज ही वीडियो में मैंने आपको जो हमारा किसी फैर EMT का जो नया software 10.7 आया है उसके बारे में मैंने आपको अपडेट वीडियो दिया हुआ है फ्लस आपको इस टूल को चलाने के तरीका भी सिखाया है इस टूल के मार्जम से मुबाइल फून कैसे रिपेर करेंगे वो हम कलास में रिपेर करते रहते हैं उसके भी मैंने वीडियो बना करके पिछले वीडियो टुटरियल में मैंने डाला हुए आप चाहे तो हमारे वीडियो को पीछे देख सकते हैं और software से related अगर आप कोई भी problem कोई भी दिक्कात आती है तो आप हमें संपर कर सकते हैं हमें call कर सकते हैं और अगर आप mobile phone repairing के complete training लेना चाहते हैं mobile phone repairing के बारे में पूरा complete सीखना चाहते हैं तो दोस training store को join कर सकते हैं यहां पर हम आपको बिकुल basic level से लेकर के advanced level तक की complete training देते हैं जिसमें सभी mobile phone को hardware software से कैसे repair किया जाएगा उस तो repairing करने का तरीका क्या होता है वह आपको एस से लिक है जैटे सभी mobile phone के बारे में सिख़्ा जाता है यह training center जो होता है कानपूर railway station जो पढ़ता है कानपूर railway station से जस पास में है और 500-700 meter के दोजी पर है यहाँ पर एक market पढके जाधर kind करने काळै उसका तरीका आपको सिखा जाता है झीरो लेकर करके अडवास से बारर में आपको शिखा जाता है एक है कि अबадцवाकु सुछा जाता है कि हम जो लोग जितने बीस आजरत जो बच्चे लोग मेडे पास सीखने के लिया अते हैं उनको में अक्षिवल में टेबिंग चिखाते कैसे हैं क्योंकि बहुत ऐसे लोग हैं, आप लोग मुझे comment करते हैं, message करते हैं, कि sir आप कहां से आपके आपके classes होती हैं, हम लोग सिखाते कैसे हैं सबसे पहली बात क्या होता है, mobile phone repairing का जो course है मोबाइल फोन रिपेरिंग का कोस है जितने भी सारे फ्रेसर बच्चे आते हैं जो भी कुछ जीरो लेवल के बच्चे आते हैं जिनको मोबाइल फोन चलाने के अलबा कुछ भी नहीं आता है सिर्फ मोबाइल फोन के चलाना जानते हैं बूबाइल फंग यूज्ट करना जाते हैं, रिपेरिंग की नाम पे वो आज नहीं जानते हैं, तो अगर ऐसे जितने भी सारे स्ट्रेंट आते हैं, उनको सीखने के लिए हमने इस पोस को चार अलग-अलग इस्तों में बाठ रखा हैं, चार अलग-अलग इस्तों में बाठ अपको काम करने के तरीका आना चीजिए, अगर आपको दोस्त काम करने के तरीका नहीं आता, आप कितना बढ़िया सीखे और तब भी बिकार हो, इसलिए आपको प्रेक्टिस होना बहुत अच्छी ज़़ुरी होते हैं, तो हमारे बाठ जितने भी सारे बच्ची आते हैं, तो सबसे पहले उनको पुरा प्रैक्टिकली वर्क चालू होता है अब प्रैक्टिकली वर्क में क्या होता है सबसे पहले बाद मुबाइल फोन को कोलना प्रैक्ट करना कोई भी मुबाइल फोन हैगा उस मुबाइल फोन को कोलेंगे कैसे हैं मोबाइल फॉन को बन गसे करेंगे मोबाइल फॉन के अंदे कितने के पार्ट लगे होते हैं उसको पार्ट को पहचानना ilan कई सी, जो उजों काम अम यह कहते हैं जो ही स्य大家好 आद में अदि उसके बाद polarized आधिमें अन्मोर ウィ lack of मांध्यम से मोबाइल फोन को कैसे चकिया जाता है या इसके मांध्यम से मदर बूड को देख कर करेंग कैसे क्या जाता है इससों कैसे जुमिंग होती कैसे कई क cioè zu transformer को के नहीं था हुझ तो कुछ नाजी न पाता होता न नयया दिमी को कहती ने आज तक मैं मैं यही नहीं सब बाइके ढबन को छीज़ों को बारे बच्छों को चला ना सिखा जाता है जाता है , जाता है , जाता है , जाता है , और आज और मोबाईल पून प्र आर्ण कर डोडु लगोपन की जाता है प्रड्लों कर ही चैन्ज कर करह से चैंज चारजआज ए चालु Couण से लिए LAUGHTER तागि आप कहां सफ़ा हो जाए, आप काम करने के लिभी रेडी हो जाए, जब आप काम करने के लिभी रेडी हो जाते हैं, तो हमारे पास जो बच्चा ऐसा प्रेसर आता है, जो कहता सर में मोबाइल फोन को फोना नहीं जानता, वो मोबाइल फोन के बारे में जो दुकान में एक साल में जाकर काम शीखता है, हम उसको 15 दिन जन्दर इन सब चीजों में माईर कल देते हैं, कि उसके लिए सारा काम, काम बो डालना, गलास डालना, कटिंग करना, पंचिंग करना, पेस्टिंग करना, यह सब उसके लिए बाहर यहां तर खेल हो जाता है, फिर मोबाईल फो कने जन्दर PCV को कैसे चेकिया जाता है, हमारे मोबाईल फोन को रिपैर करने के लिए अंदर का में मदर बोड होता है, उस मदर बोड को चलाएं के लिए टोटल 14 तरे के कंपोनेंस लगे होते हैं, तो उसको हम लोग छेट करना सीखते हैं, कि रिस्टर कैसे काम करता है, रि सपलाई को फि्ल्टर करता है कौन सप entwic料 को कम जाता है जाना सारी की बारे में सारे बातों के पर कि Loud चांब है इसके बात फिर आपका किल से क्छों के क होता है उसके बाद उसके बार सते लिग का की से यह क्लास होती है उसके का नरी ओता उन सारे Pf Wilds को हई से करेंगे उन सब चीजिजकों को फॉल्ट हो ठीक करने के तकर आम वंग ड्रेसिंन चेक करने के सिक्ट हैं। मुबाइल फून में चार्जिंग कैसे हो, लिए कैसे चार्जिंग की प्रॉब्लम आती है, कैसे उसको चैट किया जाता है, कैसे उसको रफेरा जाता है, ये सारा सबको सीख ते हैं. ताकि वो charging के problem ठीक करें, तो यह न बोले कि sir मैं connector नहीं लगा पाता है, मैं mobile phone में jumper नहीं लगा पाता है, मैं mobile phone में IC नहीं लगा पाता है, यह सारा काम उनसे न बोले, इसलिए हम उनको hand skill पहले ही मजबूत करा देते हैं, ताकि जो हम उनको काम सिखा है, जो काम बता है, वो अ मोबाईल फोन यह जावाफोन है एंट्राइब मोबाईल फोन है यह इन्टेम से काती की दिश्ख में सरी के दर किलासे तो इस तरीके से सारी कलासे। जिस में से अगर आप देखेंगे, जो प्रेटिकल के क्लास होती है है, इस तरीके से यह हमारा पुरा कॉर्स बैठा है, अगर इस पूरे कोर्स को अपकाउंट करेंगे, तो यह 90 दिन का पूरा कोर्स है दोस्तों, यह 90 दिन को कुर्स को आप विल्कुल 2-2 गंटे अकर हमको समय देते हैं इसलिए मैंने अपने जितने भी सारे बच्चे लोग हैं जो मैंने सिखाने के लिए उनको मैंने वैज को इसे साथ से मैंने जाइन कर रखा है यह हम लोग इस तरीके से सिखाते हैं ताकि हम हार्डवेर और सॉप्टर थ्योरी प्रेटिकल दोनों कॉंसेप्ट ले करके चलते हैं अच्छा हमारा सिखाने का वे क्या है यह तो मैंने आपको फॉर्मेट बता कि हम आपको कैसे क्लास दर आते हैं और कैसे सिखाते हैं सिखाने का मेरा format क्या है, हम आपको कैसे सिखाते हैं, सिखाने के लिए जो हमारा training का format होता है, उस format में हम theory और practical दोनों चीज लेकर के चलते हैं, theory का मतलब होता है concept, concept का मतलब होता है, आपको ये चीज पता होना चाहिए कौन चीज काम कैसे करते हैं, उसका काम करने के तरीका क्या होता है, कितने voltage supply होती है, charging में 5 volts होती है, battery में कितना voltage होता है, कौन ची line होती है, अगर मालिया मेरे mobile phone में charging jack है, तो charging jack में से कितने pin होती है, 1, 2, 3, 4, 5, अब पाचों pin का roll क्या है, यह वाली pin तुमारी वीबस होती है, जो charging के लिए जो होती है, यह pin तुमारी data minus होती है, यह pin तुमारी data plus होती है, SBID होती है, यह ground होती है, अगर सारी pin के तुमको detail पता है, तभी तो अब मतरबोर तो चेक कर पाएंगे न, तो इस चीज को हम लोग बोलते हैं दोसरी theory, concept, फिर इसी चीज को निकालना, लगाना, fit करना, अंदर की लाइनों को चेक करना, उस चीज को हम लोग दोस बोलते है practical, तो हम लोग theory, practical दोनों चीज को ले करके चलते हैं, तो हमारे पार जो भी बच्चे आते हैं, वो theoretical, practical दोनों तरीके से मजबूत हो करके जाते हैं, 45 दिन का में समय लगता है, अगर बच्चे दो गुंटे के समय देते हैं, अगर आप हमको दो गुंटे के समय देते हैं, तो सीखने में आपको 90 दिन के समय लगता है, अगर आप हमको आठ गुंटे के समय देते हैं, तो इसी कोस को 45 दिन में पूरा कर देते हैं, 45 दिन में पूरा कोस आप खुदी complete तरीके से पूरा कर सकते हैं, यह जो कोस रटा मानने का कोस नहीं है, प yen करने का कोई कोस् Nope Cory और आपको अगर कोई थोड़ी अपने । जयी तो जब आपने चेते में काम करते हैं , तो काम करते सारी छीजे इंसान को आ जाता है उसमें क्या क्या अब चूलन है उसमें एड़ी आपते हैं जैसे कि आज जोस naar एनको को जो टॉपिक को जेसे के आपको भी अंको की तोपिक मैं उसको पर उसको उसको उपर बीजय ड़ा है , मेरा नाम राजबन और मैं इससे आप से बादा करता हूं कि जब आप मेरे पार सीखने के लिए आएंगे तो बेभारिक लोग से जीरो लेकर के अडवांस लेकर की कम्प्लेट ट्रेनिंग लेकर कर जाएंगे और कभी प्राबलम कोई दिक्त कोई परिशान नहीं आते हैं तो मेरी हमेशा जुम्मेदाई रहती हैं आपको हमेशा मदद मिलती हैं बस दोसा आप आईए और अच्छी तरीके से सीख करके जाएंगे अगर चीज पुछने चाहते हैं को जानमे न dispयाता है। और श्कुत सsने कर जारति है। घंगाकुत नाोगते। और आप अपने आपको चट कर सकते हैं आप दोस्त आईए अच्छी तरीके से सीख कर जाएंगे और विकुल सभी चीजों के बारे मैं आपको सिखा के बेजूँगा आपको अगर महीने 15 दिन को समय और इसका लगता है तब भी कोई परित्तान होने वाली बात नहीं आप दोस्त आएंगे तो पूरण सीख कर कही जाएंगे इस बात का मेरी आपसे बादा है और आप कमप्रेटली सीख तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही आज जो मैंने अफडेट आपको दिया है वोस अफडेट को आप देखें सीखें समझें और वोस जोइन करने के लिए निचे मेरा स्क्रीन पर नंबर है उस नंबर पर 63917217216391221221221 इसमें किसी नंबर पर आप मुझे मैंसे कर सक करते हैं वर्ट्सप कर सकते हैं और अपने इंफॉर्मेशन को ले सकते हैं तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही वीडियो में बढ़ने रहने के लिए थैंक्यों करें